Hello everyone, welcome back to objective chemistry YouTube channel. I hope आप सभी अच्छे होंगे और अपनी एग्जाम के तैयारी कर रहे होंगे। आज के इस वीडियो में हम एक नई चीज स्टार्ट कर रहे हैं और उसका नाम है स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट या सेट के प्रैक्टिस क्वेश्चंस। प्रैक्टिस क्वेश्चंस देखिए, डिफरेंट स्टेट्स के अंदर अलग अलग सेट की एग्जाम होती है। जैसे एमपी के अंदर mpset, छत्तीसगढ़ के अंदर सीजी सेट होती है, के सेट कर्नाटका में और जी सेट गुजरात में, एमएच सेट महाराष्ट्र में। ऐसे डिफरेंट स्टेट्स के अंदर अलग अलग सेट की एग्जाम होती है। और हम जानते हैं कि सेट के एग्जाम के जो क्वेश्चंस होते हैं वो कंपैरेटिवली नेट की एग्जाम से बहुत कम लेवल के होते हैं। तो उस तरह के क्वेश्चंस की भी प्रैक्टिस हमको करना चाहिए यदि आप सेट की तैयारी कर रहे हैं। जैसे अभी एमपी में सेट का एग्जाम mpset 2024 निकला हुआ है, उसके अंदर किस तरह के क्वेश्चंस आएंगे इसकी हम प्रैक्टिस करेंगे। छत्तीसगढ़ के अंदर होने वाली है एग्जाम, उसके अंदर कैसे क्वेश्चंस आते हैं उसकी हम प्रैक्टिस करेंगे। तो डिफरेंट स्टेट्स में जो अलग अलग सेट एग्जाम्स होती है उनके जो प्रीवियस ईयर पेपर्स के अंदर जो क्वेश्चंस हैं उनको देख करके हम ये प्रैक्टिस क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। तो आज के इस वीडियो में हम mpset 2024 के प्रैक्टिस क्वेश्चन, mpset का नाम दिया है, आप किसी भी स्टेट के हैं, किसी भी स्टेट की सेट की प्रैक्टिस कर रहे हैं या तैयारी कर रहे हैं तो ये क्वेश्चन आपके लिए है। मैं खास करके बात कर रहा हूं mpset 2024 के स्टूडेंट्स के लिए। आप सीजी सेट के हैं तो भी आपके लिए है, एमएच सेट के हैं तो भी आपके लिए है, जी सेट के लिए तो भी आप इसी को रिफर करें। एपिसोड नंबर वन, आज पहला एपिसोड है। ऐसे जैसे हमने नेट के प्रैक्टिस क्वेश्चंस का एक सीरीज बनाया है, लगभग 25 से ज्यादा एपिसोड्स हमारे वहां पर हो चुके हैं जो CSIR NET और GATE के प्रैक्टिस क्वेश्चंस की एक सीरीज है। आज से हम ये नई सीरीज स्टार्ट कर रहे हैं जिसके अंदर हम सेट के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे। देखिए आपको क्लियर पता चल जाएगा जो भी एपिसोड हम लेंगे उसके अंदर आप कौन से फाइव क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं उनकी लिस्ट मैं यहां पहले ही बता देता हूं आपको। हम एक क्वेश्चन क्वांटम नंबर से डिस्कस करेंगे और ये क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर्स पेपर्स में ही आए हुए क्वेश्चंस होंगे। हम mpset की एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, सीजी सेट से क्वेश्चंस आ सकते हैं, एमएच सेट के क्वेश्चंस आ सकते हैं, जी सेट के क्वेश्चंस आ सकते हैं, किसी भी स्टेट के जो एग्जाम पेपर्स हैं उनमें से क्वेश्चंस आ सकते हैं। हम ऐसा मान करके या उस तरह के क्वेश्चंस आ सकते हैं, तो हम ये जो प्रैक्टिस कर रहे हैं उन प्रीवियस ईयर पेपर्स में से ही कर रहे हैं। तो ये क्वांटम नंबर का एक क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, एक क्वेश्चन हम बॉन्ड ऑर्डर का डिस्कस करने वाले हैं, एक क्वेश्चन हम वर्नर्स थ्योरी से डिस्कस करने वाले हैं, एक लेंथेनॉइड्स की केमिस्ट्री से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा और एक डिफरेंट कैटलिस्ट बेस्ड एक क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है। तो इसी तरह की सीरीज हमारी चलने वाली है। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को SCRIBE कर लें, भले ही आप किसी भी स्टेट की स्टेट एलिजिबिलिटी टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर वन ये रहा आपके सामने।
क्लोरीन परमाणु के अयुग्मित इलेक्ट्रॉन का सही क्वांटम संख्या है, या the correct quantum numbers for the unpaired electron of chlorine atom is, है ना। दोनों में आपको दोनों लैंग्वेजेस में क्वेश्चन पेपर के अंदर क्वेश्चन देखने को मिलता है। क्वेश्चन आपको इंग्लिश में भी और हिंदी में भी देखने को मिल जाएगा। The correct quantum numbers for the unpaired electron of chlorine atom, बहुत ही इजी सा क्वेश्चन था। क्लास इलेवेंथ में इस तरह का क्वेश्चन हम करते हैं, इसको सॉल्व करना बड़ा आसान है आपके लिए। आप भी इस क्वेश्चन का सॉल्यूशन निकाल करके आराम से बता सकते हैं। क्लोरीन एटम आपके पास है, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर 17, 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p5, ऐसा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम लिखते हैं। हमको पता है कि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, क्योंकि सामने वाले ने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन के लिए, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन के लिए ही आपसे क्वांटम नंबर्स का सेट पूछा हुआ है। अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन आपको ये 3p के अंदर मिलेगा, 3p आप ऐसे ड्रॉ कर सकते हो, 1 2 3, ये आ गया आपका 3p। 3p के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन, 5 1 2 3 4 और 5, ये इलेक्ट्रॉन्स हमने फील कर दिए। आपको पता चल गया कि आपका जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है वो यहां पर है। तो 3p के अंदर आपको इलेक्ट्रॉन मिल रहा है। 3p से दो क्वांटम नंबर्स तो आपको आसानी से मिल जाती है, एक तो है प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, मुख्य क्वांटम संख्या n मिल जाती है, दैट इज ये 3 जो आगे डिजिट लिखा हुआ है इस सबसेल के साथ, वही हमारा क्वांटम नंबर होता है। N is equal to तो 3 आ जाएगा। अब इन ऑप्शंस में से A B C D options में से C और D में n is equal to 3 सामने वाले ने दिया हुआ है, तो A और B तो ऐसे कैंसिल आउट हो जाते हैं, C और D बचा। दूसरा P सबसेल दिया हुआ है, आपका इलेक्ट्रॉन P में है और एजीमुथल क्वांटम नंबर P के लिए कितनी आती है, 1 आती है, S के लिए 0, P के लिए 1, D के लिए 2, F के लिए 3, इस तरह से हमको पता है। हम क्लास इलेवेंथ से ये पढ़ते आ रहे हैं, अब तो हम एमएससी के बाद आ चुके हैं, सेट और नेट एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो आपको इतना तो आराम से ही पता होगा। बस ये रिवीजन में आपको इस तरह के क्वेश्चंस बता रहा हूं, इन क्वेश्चंस पर आप फोकस कीजिए, इस तरह के और क्वेश्चंस प्रैक्टिस कीजिए। ठीक, दो चीजें पता चल गई, बस सी और डी में से आपको अब आंसर भी आपका मिल ही गया, और वो क्या है, L is equal to 1 वाला, मतलब सी वाला आंसर आ जाएगा आपका। N is equal to 3, L is equal to 1 और ML value magnetic quantum number भी आपकी चुंबकीय क्वांटम संख्या भी आपकी 1 दी हुई है, जो कि इस ऑर्बिटल के अंदर है। ये बीच वाला 0 वाला होता है, राइट साइड, राइट साइड वाले प्लस और माइनस वन वाले होते हैं। ठीक है, तो ये आपका हो गया पहला क्वेश्चन। दूसरे क्वेश्चन पर चलते हैं, सी ऑप्शन आ गया। दूसरा क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, the correct bond order for N two, O two, N two minus and O two minus, ये आपको दिया हुआ है, है ना। इसको थोड़ा सा मैं ऊपर कर लेता हूं। क्वेश्चन नंबर 2, हम सॉल्व करेंगे इस क्वेश्चन को, बड़े आसानी से हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चार स्पीसीज दी हुई है हमको। देखो बड़ा ट्रिकी आंसर आपको बताऊंगा मैं, ट्रिकी आंसर क्या है जरा देखना। हम जब भी इस तरह के नॉर्मल ये जो कैटायंस, एनायंस या मॉलिक्यूल्स दिए हुए रहते हैं, भले ही वो होमोएटॉमिक हो या हेटेरोएटॉमिक मॉलिक्यूल्स दिए हों, आपको क्या करना है, आपको एक सीरीज बना लेना है। 14, 15, 16, 17, 18, 19, इधर भी 13, 12, 11, 10, इस तरह की सीरीज बना सकते हैं। हम ये कहते हैं कि जो 14 वाला सेट है या 14 नंबर है इसका, या जब आप किसी मॉलिक्यूल की बात करोगे तो उसमें इलेक्ट्रॉन्स काउंट करोगे, और इलेक्ट्रॉन्स यदि 14 होते हैं तो बॉन्ड ऑर्डर कितना आता है, 3 आता है। बॉन्ड ऑर्डर कितना आता है, 3। इससे ज्यादा और इससे कम होने पर हम 0.5 से कम करते चलते हैं। जैसे 3 से या 14 से 15 की तरफ जाऊंगा तो बॉन्ड ऑर्डर हो जाएगा 2.5, 16 पर बॉन्ड ऑर्डर 2 हो जाएगा, 17 पर 1.5, 18 पर 1, ऐसे ही वापस इधर भी आओगे तो भी 2.5, 2, 1.5, 1, इस तरह से आप चलोगे। अब आपको चार स्पीसीज दी हुई है, उनके अंदर इलेक्ट्रॉन ही तो काउंट करना है आपको, आसानी से आप कर लोगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। नाइट्रोजन 14, नाइट्रोजन का कितना होता है 14, तो 14 वाला तो आपको मिल गया नाइट्रोजन है N2। Oxygen 16 electrons, 16 electrons, यहां पर आएगा आपका O2। N2 minus fourteen plus one, एक नेगेटिव चार्ज लगा हुआ है तो एक एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन मतलब 15 इलेक्ट्रॉन्स हो गए आपके पास। तो 15 के लिए 2.5 N2 minus हो गया। ऐसे ही O2 minus 16 plus one, 17 electrons, 17 electrons वाला कहां, कहां पर है O2 minus. ये आपको पता चल, सभी के बॉन्ड ऑर्डर क्या-क्या है आपको पता चल गए तो आप उनका सही आबंध क्रम बता सकते हो, और सामने वाले ने सारे के सारे जो ऑप्शंस दिए हुए हैं वो डिक्रीजिंग ऑर्डर के अंदर आपको दिए हुए हैं। तो सबसे ज्यादा तो किसका आएगा N2 का, फिर उसके बाद N2 minus, N2 के बाद N2 minus, फिर उसके बाद O2 का, O2 का, फिर O2 minus, बराबर है। तो आपका करेक्ट आंसर क्या बनेगा, ए वाला करेक्ट आंसर बनेगा। बताओ भाई, समझ में आ रही बात? इस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं सेट की एग्जाम के अंदर। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। यहां पर देखो अगला क्वेश्चन भी बड़ा अच्छा है और इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। क्वेश्चन सामने वाले ने इस तरह से एजर्शन रीजन वाला, कथन और तर्क वाला क्वेश्चन पूछा हुआ है। ऐसे क्वेश्चन आते हैं सेट के एग्जाम में, ऐसे क्वेश्चन देखने को मिलते हैं, नेट के एग्जाम में भी ऐसे क्वेश्चन आपको देखने को मिलते हैं। मैं देखो इसको सॉल्व करते हैं। अब हम एजर्सन दिया हुआ है, रीजन दिया हुआ है। एजर्सन में आपको एक सेंटेंस उसने कहा कि एक ये कॉम्प्लेक्स है कोबाल्ट का अमोनिया और क्लोरीन के साथ कॉम्प्लेक्स बना हुआ है। Given gives white PPT with AgNO3 solution. ये जो कॉम्प्लेक्स है AgNO3 घोल के साथ श्वेत अवक्षेप प्रदान करता है, करता है। एजर्सन ये है। रीजन आपको दिया हुआ है। रीजन क्या दिया हुआ है? Chlorine is not present in ionizable part of the complex. Chlorine ionizable part में प्रेजेंट नहीं है। दिए गए सम्मिश्र में कॉम्प्लेक्स में आयनीय भाग में क्लोरीन अनुपस्थित है। अब देखो सही बात कह रहा है, दूसरी बात तो मुझे सही लग रही है। आयोनाइजेबल पार्ट कहां पर होता है? ये जो आयोनाइजेशन स्फीयर होता है इसके बाहर वाले पार्ट को हम आयोनाइजेबल पार्ट कहते हैं। जो भी कॉम्प्लेक्स आपको दिया हुआ है उस कॉम्प्लेक्स में जो कैपिटल ब्रैकेट है उसको हम आयोनाइजेशन स्फीयर से अलग मानते हैं, है ना। ये आयोनाइजेशन स्फीयर है हमारा और ये कोऑर्डिनेशन पार्ट है हमारा। तो आयोनाइजेशन पार्ट के अंदर, आयोनाइजेबल पार्ट के अंदर कोई भी क्लोरीन नहीं दिया है। दूसरा वाला ये कह रहा है दिए गए कॉम्प्लेक्स के अंदर आयनी भाग में क्लोरीन अनुपस्थित है। अनुपस्थित है नहीं है, सही बात है, मतलब तर्क सही है, रीजन सही है, लेकिन कथन का क्या है? कथन AgNO3 घोल के साथ श्वेत अवक्षेपण देगा क्या? वर्नर्स थ्योरी ये कहती है कि ये आयोनाइजेबल पार्ट जो है यही आयोनाइज होता है, सिर्फ यही AgNO3 के साथ रिएक्शन करके AgCl बना सकता है यदि इसमें क्लोरीन होता, लेकिन AgCl नहीं बन पाएगा क्योंकि आयोनाइजेबल पार्ट के अंदर क्लोरीन नहीं है। तो प्रदान करता है ये तो गलत बात है, व्हाइट पीपीटी बनता है ये तो गलत बात है, मतलब एजर्सन गलत है, रीजन सही है, रीजन सही है क्या कि chlorine is not present in the ionizable part, ionizable part के अंदर क्लोरीन प्रेजेंट नहीं है। तो कौन सा वाला? ए गलत परंतु आर सही, डी वाला ऑप्शन बनेगा हमारा correct. A is wrong, assertion is wrong but reason is correct, reason correct है भाई। यहां यदि वो ये कहता कि घोल के साथ अवक्षेप प्रदान नहीं करता है तो कथन भी सही होता, तर्क भी सही होता और कथन का तर्क जो है वो बिल्कुल करेक्ट होता। तो हम पहला वाला लगाते, both A and R correct, correct explanation भी है ए का आर, ठीक है। चलो इसमें इसके बाद अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन भी बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन है, एजर्सन रीजन वाला। और यदि इस क्वेश्चन का आंसर आपको पता है, मतलब आपने लेंथेनॉइड्स के chemistry को स्टडी किया है, तो आपको ये क्वेश्चन आराम से आ जाएगा। पहले ही लेंथेनॉइड सेरियम से क्वेश्चन पूछा हुआ है। Cerium plus four is used as an oxidising agent in volumetric analysis. आयतनी विश्लेषण में सेरियम प्लस फोर का प्रयोग एक ऑक्सीकारक की तरह किया जाता है।
ये एजर्शन है। रीजन क्या कह रहा है, तर्क क्या दे रहा है, सेरियम प्लस फोर की प्रवृत्ति होती है कि वो प्लस थ्री ऑक्सीकरण स्थिति को प्राप्त कर लेता है, ये प्राप्त करने की होती है उसकी जो टेंडेंसी है, है ना। सी ई प्लस फोर मतलब cerium plus four has tendency to attain plus three oxidation state. दोनों ही बातें सही है, दोनों ही बातें सही हैं। और रीजन जो दिया है वो बढ़िया रीजन दिया है सामने वाले ने, बढ़िया रीजन जो दिया है या रीजन जो दिया है उसी के कारण पहला वाला कथन चलता है। मतलब सेरियम जो होता है प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट में भी है तो उसकी टेंडेंसी होती है कि वो प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट के अंदर जाए, ये उसका नेचर है, वो प्लस थ्री में जाना चाहता है। अब प्लस थ्री में जाना चाहता है मतलब एक इलेक्ट्रॉन गेन करना चाहता है, एक इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा तो खुद रिड्यूस हो जाएगा, लेकिन दूसरे को क्या कर देगा, ऑक्सीडाइज कर देगा। So cerium plus four can be used as an oxidising agent. तो वॉल्यूमेट्रिक एनालिसिस के अंदर सेरियम प्लस फोर का यूज कर लेते हैं एज एन ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। क्यों? क्योंकि वो प्लस फोर से प्लस थ्री में जाने की टेंडेंसी रखता है। सो एसर्जन भी सही है और आर रीजन भी सही है, और आर रीजन एजर्सन ए का करेक्ट एक्सप्लेनेशन भी है। तो हम क्या कहेंगे, both A and R are correct and R is correct explanation for A. जो रीजन दिया है वो बराबर अच्छा एक्सप्लेनेशन दिया है ए का, एजर्सन का। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। दो आपको लिस्ट दी हुई है, match list first with list second. List, list first और लिस्ट सेकंड को मैच करना है। लिस्ट फर्स्ट के अंदर आपको कुछ कैटलिस्ट दिए हुए हैं, कुछ कैटलिस्ट दिए हैं, और लिस्ट सेकंड के अंदर वो कैटलिस्ट किस तरह की प्रोसेस में, किस रिएक्शन में यूज होते हैं वो आपको दिया हुआ है। तो चार कैटलिस्ट दिए हैं, चार प्रोसेसेस दी हुई है। एक एल्कीन का हाइड्रोफॉर्मुलेशन दिया हुआ है, हाइड्रोजिनेशन दिया हुआ है, एसिटिक अम्ल के लिए मॉन्सेंटो उत्प्रेरक और वेकर प्रक्रिया में कहां कौन सा वाला यूज होता है ये हमको बताना है। तो मैं आपको बताता हूं। आप भी ये क्वेश्चन मैंने इसीलिए लिया हुआ है कि आपको पता चले कि इस तरह के क्वेश्चंस पर आपको फोकस करना है। मतलब ये, ये चार कैटलिस्ट को छोड़कर और दूसरे कैटलिस्ट भी हैं जिनका एक स्पेसिफिक फंक्शन है, जो एक स्पेसिफिक प्रोसेस के अंदर, एक स्पेसिफिक रिएक्शन के अंदर यूज होते हैं। तो वो कौन से ऐसे कैटलिस्ट हैं और कौन सी प्रोसेस है, उनकी मैचिंग मैचिंग जोड़ियां बना लो। चलो भाई आ जाते हैं हम हमारे क्वेश्चन पर। मैं सबसे पहले जो ज्यादा जान पहचान का होता है वहां से शुरुआत करते हैं। जब भी ऐसा क्वेश्चन आपके सामने आए आपको इन चारों में से, और हम बचपन से करते आ रहे हैं मैच द कॉलम तो हम बचपन से करते आ रहे हैं, वो उसमें हम ऐसा ही करते हैं कि हम जो ज्यादा जान पहचान का है, मतलब जो अच्छा हमको आता है, हम उससे शुरुआत करते हैं। मुझे सबसे अच्छा पता है वेकर प्रोसेस।
वेकर प्रोसेस में मुझे यह पता है कि पैलेडियम क्लोराइड का कॉम्प्लेक्स होता है, पैलेडियम और क्लोरीन का जो कॉम्प्लेक्स होता है वो यूज होता है, या उसको हम वेकर प्रोसेस में यूज करते हैं इस तरह के कैटलिस्ट को। तो जो सी वाला ऑप्शन है उसके लिए फोर्थ वाला प्रोसेस आएगा हमारा, मतलब सी में जो सी नंबर पर जो हमको कैटलिस्ट दिया हुआ है वो यूज होता है वेकर प्रोसेस में। ठीक है, अब पहले सी वाले को देख लो, सी में फोर, सी में फोर इसमें भी दिया हुआ है और इसमें भी दिया हुआ है, मतलब बी और सी दो ऑप्शन तो मेरे कैंसिल हो गए। अब बचा ए और डी। इसी तरह के प्रोसेस आप भी अप्लाई किया करो जब इस तरह का क्वेश्चन आपके सामने आता है। मुझे मॉन्सेंटो कैटलिस्ट के बारे में भी पता है। मॉन्सेंटो कैटलिस्ट के लिए हमको ऐसा कैटलिस्ट ढूंढना होता है जो रोडियम और आयोडीन से मिलकर के बना हुआ होता है। रोडियम आयोडीन का कैटलिस्ट, तो रोडियम आयोडीन का कैटलिस्ट हमको दिखाई दे रहा है बी नंबर पर, या बी वाले के लिए जो प्रोसेस होगी वो Monsanto catalyst for acidic acid होने वाली है। तो बी का थर्ड वाला, बी का थर्ड वाला कहां पर दिया हुआ है? एक ही ऑप्शन है जहां बी का थर्ड वाला। यदि आपको सिर्फ मॉन्सेंटो कैटलिस्ट भी पता होता तो भी ये क्वेश्चन आपका आराम से सॉल्व हो जाता है। इन चार में से एक भी यदि पता है। चलो आगे बढ़ते हैं। मॉन्सेंटो कैटलिस्ट के लिए बी का थर्ड वाला हो गया, मतलब हमारा आंसर तो निकल आया, डी वाला ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर जाएगा। फिर भी हमको करते जाना चाहिए। एक हाइड्रोफॉर्माइलेशन के बारे में भी मुझे पता है। हाइड्रोफॉर्माइलेशन के लिए हमको एक ऐसा कैटलिस्ट यूज होता है जिसके अंदर हाइड्रोजन और कार्बोनाइल ग्रुप लगा होता है। ये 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 जो मिसप्रिंट है उसको देख लेना, ये कोबाल्ट है एक्चुअल में, सी ओ स्मॉल ओ है, वो कैपिटल ओ नहीं है, कोबाल्ट है। कोबाल्ट वाला हो सकता है, इरिडियम वाला हो सकता है, रोडियम वाला कॉम्प्लेक्स हो सकता है, लेकिन उसके अंदर हाइड्रोजन होना चाहिए और कार्बोनाइल प्रेजेंट होना चाहिए। ऐसे कैटलिस्ट को हम यूज कर सकते हैं हाइड्रोफॉर्माइलेशन के लिए। सो डी का फर्स्ट वाला होना चाहिए, डी का फर्स्ट बिल्कुल करेक्ट। आप यहां पर जो आंसर चेकआउट कर रहे हैं वो उसमें मैच कर रहा है। आगे बढ़ते हैं और आखिरी चीज बच गई, वो है हाइड्रोजनेशन कैटलिस्ट। और hydrogen hydrogenation of catalyst hydrogenation process के लिए आपको जो कैटलिस्ट यूज होता है उसको हम विल्किंसन कैटलिस्ट कहते हैं। विल्किंसन कैटलिस्ट, तो ये है विल्किंसन कैटलिस्ट। ट्राइफिनाइल फॉस्फीन के साथ रोडियम का कॉम्प्लेक्स जो होता है इसको हम विल्किंसन कैटलिस्ट कहते हैं। तो ए वाले के लिए सेकंड वाला ऑप्शन होना चाहिए था, ए वाले के लिए सेकंड वाला ऑप्शन बराबर है। सारे क्वेश्चन हो गए हमारा, पांच क्वेश्चन हमने डिस्कस किए। कौन से क्वेश्चन, कौन से क्वेश्चन है, इस तरह के जो कॉन्सेप्ट है उन पर आपको प्रैक्टिस करना है, मेहनत करना है। इस तरह के क्वेश्चंस पढ़ते रहने के लिए हमारे चैनल को SCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए और इस वीडियो को यदि अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिए। Thank you very much for watching this video.